दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपनी YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं एक और नई भर्ती के बारे में। दोस्तों, राजस्थान टीचर भर्ती दोस्तों रीट भर्ती 2019 के बारे में महत्वपूर्ण अपडेट। और दोस्तों, यहाँ पर नई भर्ती जो आएगी उसमें दस हज़ार प्लस और पद यहाँ पर बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या जानकारी है, कुल पद कितने होंगे और वैकेंसी कब तक आएगी, सबसे सटीक जानकारी आपको अपना YouTube channel RNS education news आपको अब तक पहुंचाता है। तो सबसे पहले तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर शिक्षा के क्षेत्र में राज्य सरकार की जो फैसले हैं, सभी जो उत्कृष्ट जो विद्यालय हैं उनमें एक एक पद और यहाँ पर शिक्षकों के सृजित किए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कक्षा छः से आठ तक तृतीय भाषा का अध्ययन कराने के लिए अलग से पद स्वीकृत किए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो पीटीआई है, ठीक है, जो शारीरिक शिक्षक हैं, जो पहले 120 बच्चों पर एक होता था, तो अब यहाँ पर 105 बच्चों पर एक है, तो यहाँ पर ये पद भी बढ़ने वाले हैं, ठीक है। और यदि विद्यालय में चार विशेष शिक्षा के पद भी जो वैकेंसी रेट 2019 या आरटेट आए, तो उसमें भी चार बच्चे भी अगर अध्ययनरत हैं विशेष बच्चे, तो वहाँ पर भी एक शिक्षक लगाया जाएगा, विशेष शिक्षक। तो विशेष शिक्षकों के भी यहाँ पर पद बढ़ेंगे जो नई वैकेंसी आएगी उसमें। अब दोस्तों मैं पूरी जानकारी आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए, आज के समाचार पत्र की जानकारी है, शिक्षकों के बयासी सौ और शारीरिक शिक्षकों के ग्यारह सौ पद, तो तकरीबन ये तिरानवे सौ पद आप लोगों के लिए हैं जो बढ़ चुके हैं, ठीक है। नई वैकेंसी में इंक्लूड होंगे ये पद। और यहाँ पर स्टाफिंग पैटर्न की समीक्षा का है और स्टाफिंग पैटर्न के तहत ये पद बढ़े हैं दोस्तों, ठीक है। शिक्षा मंत्री की घोषणा, उत्कृष्ट विद्यालयों के लिए एक एक अतिरिक्त पद, एक सौ पाँच विद्यार्थियों पर एक शारीरिक शिक्षक और जो तृतीय भाषा का अध्ययन करने कराने के लिए एक अलग पद यहाँ पर सृजित किया जाएगा। तो दोस्तों ये स्टाफिंग पैटर्न के तहत बयासी सौ प्लस ग्यारह सौ जो वैकेंसियाँ हैं ये बढ़ी हैं। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर ये जो जानकारी है, राजस्थान सरकार का सूचना और जनसंपर्क विभाग है, इस पर भी यही जानकारी है। और इस जानकारी में क्या है, ये जो कल जो अब बी एस टी सी का यहाँ पर परिणाम आया था उसके बाद इन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें जानकारी दी थी। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें भी यही जानकारी है। प्रदेश में शिक्षकों के नब्बे प्रतिशत पदों को भरनी भरने की हुई पहल, सभी उत्कृष्ट विद्यालयों के लिए शिक्षक का एक एक पद, एक सौ पाँच विद्यार्थियों पर अलग से एक शारीरिक शिक्षक, तृतीय भाषा के अध्ययन हेतु भी एक यहाँ पर पद शिक्षा मंत्री ने जारी किया, प्री डी एल ई डी का परिणाम। दोस्तों यहाँ पर जो है ये जो नई वैकेंसी है और इसमें जो पदों की संख्या में दो बयासी सौ प्लस ग्यारह सौ यहाँ पर पद बढ़े हैं। और यहाँ पर शिक्षा मंत्री ने क्या कहा इस बारे में कि शिक्षा मंत्री ने बताया कि राज्य सरकार ने शिक्षकों के नब्बे प्रतिशत पदों को भर दिया है। प्रयास यह किया गया कि शिक्षकों को उनके नज़दीक के स्थानों पर ही लगाया जाए और उन्हें कम से कम परेशानी आए। उन्होंने स्पष्ट किया कि राज्य सरकार शिक्षा में राजनीतिक स्तर पर किसी भी तरह के भेदभाव के खिलाफ है। वर्ष दो हज़ार सोलह में पच्चीस हज़ार जो शिक्षकों को इधर उधर जाना पड़ा था, आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ा था। राज्य सरकार ने काउंसलिंग से पूर्ण पारदर्शिता से जो प्रक्रिया अपनाई है उस उससे साठ से सत्तर प्रतिशत शिक्षकों को उनके जो स्थान हैं, गृह ज़िले हैं, उनमें पद स्थापित किया गया है। अब दोस्तों बात बचती है आपकी नई वैकेंसी की, कब तक आएगी। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको, ये दो कि विद इन सिक्स मंथ्स, ठीक है, छः महीने में ये वैकेंसी आप लोगों को देखने के लिए मिल सकती है। कंफर्म यहाँ पर 99% हूँ मैं यहाँ पर कि छः महीने के अंदर यहाँ पर, और कोशिश होगी कि इससे जल्द ये वैकेंसी आएगी। तो आप तकरीबन छः महीने मानकर चलिएगा दोस्तों, ठीक है। और ये जो बयासी सौ पद प्लस ग्यारह सौ हैं, बानवे सौ जो पद हैं ये अलग से बढ़े हैं, ठीक है। जो नई वैकेंसी, अब देखिए गवर्नमेंट पर डिपेंड करता है, चौंतीस सौ से ज़्यादा स्कूल उन्होंने खोल दिए हैं, ठीक है, या प्रोसेस चल रहा है उनका, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पर चौंतीस सौ वो स्कूलें हो गई। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे रिटायरमेंट्स भी होते रहते हैं, डीपीसी भी बहुत हुई है यहाँ पर, जो शिक्षक हैं जो थर्ड ग्रेड के थे लेवल टू टू से यहाँ पर गए हैं, वो सेकंड ग्रेड में गए हैं। तो ये बहुत सारे जो पद हैं यहाँ पर ये खाली हुए हैं। तो यहाँ पर वैकेंसी में जो पद हैं दोस्तों, आप देखिए पहले आया था कि पचास हज़ार शिक्षक मतलब पद खाली हैं, ठीक है। तो लेकिन दोस्तों जो भी हो, यहाँ पे 25 से तीस हज़ार पद तो अगर दो टुकड़ों में भी गवर्नमेंट अगर वैकेंसी निकाले तो 25 से तीस हज़ार वैकेंसियाँ यहाँ पर मिलने वाली हैं। अब ये गवर्नमेंट के स्तर का मामला है दोस्तों कि कितने पद वो देता है, लेकिन बानवे सौ पद हैं जो पीटीआई ग्रेड थर्ड के 1100 प्लस स्टाफिंग पैटर्न से बयासी सौ पद ये जो खाली हुए हैं। तो ये वैकेंसियाँ यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर खाली हैं। अब वैकेंसी विद इन सिक्स मंथ्स आने की पूर्णतः संभावना है। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगा सबसे सटीक और अच्छी शिक्षा संबंधी खबरें और न्यूज़ और वैकेंसी से रिलेटेड हर एक जानकारी जो आप चाहते हैं कि बिल्कुल सटीक और अच्छी जानकारी आप लोगों को मिले। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। और यहाँ पर एक और चीज़ देख सकते हैं, पद बढ़ने से नई भर्ती की राह भी खुल सकेगी। तो दोस्तों ये यहाँ पर नई भर्ती निश्चित तौर पर रीट या टेट 2019 जरूर आएगा, तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।